हेलो डॉक्टर साब, मेरा नाम है रुमा गुप्ता और मैं ग्राजुएट कर चुकी हूँ मेरा सवल है कि अगर एक मुस्लिम लड़का और एक हिंदू लड़की साधी करे और अगर ऐसा हो कि ओ मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की के ख़र में नावाज पड़े और हिंदू लड़की उसके घर में जाकर पूजा भी करे तो ये क्या जायज है या नादद है गयन का अच्छा सवाल है कि अगर एक मुस्लिमान लड़का हिंदू लड़की से शाधी करता है तो क्या वो मुसल्मान लड़का हिंदू के घर में जाके नमाज पढ़ सकता है और क्या वो लड़की मुसल्मान के घर में पूजा कर सकती कहने सबसे पहले कुछ शरायत है हर चीज़ के आप अगर गाड़ी रखेंगे और गाड़ी का एक पईया रखेंगे साइकल का इसलिए कुरान की आयत सुरे बकरा की सुरा नमबर दो आयत नमबर दो सो एकीस में आला तला फरमाते है कि आप मुश्रिका से शादी नहीं कर सकते जब तक वो इमान न लाए मतलब जो गैर मुसलिम हैं और शिर कर रही है उससे आप शादी नहीं कर सकते जब तक वो इमान ना लाए और एक इमान लाने वाली आउरत चाहे कितनी भी बसूरत हो वो एक मुश्रिका से बहतर है और आगे आयत कहती है कि लड़कियां मुश्रिक लड़के से शादी नहीं कर सकती जब तक वो इमान ना लाए एक मुमिन आदमी चाहे कितना भी बसूरत हो वो बहतर है बनित्बच जो शिर करता है इसकी वज़े ये है कि इसलाम में लिखा है कि अगर आप खुदा के इलावा किसी को और पूचते है किसी और की अबादत करते है ये सबसे बड़ा गुना है और अल्ला तरह फर्माते है सुरह निसा में सुरह नंबर 4 आयत नंबर 48 में और सुरह निसा सुरह नंबर 4 आयत नंबर 116 में कि अल्ला सुभानावत ताला अगर चाहे तो कोई भी गुना को माफ कर सकता है लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ करेंगा अगर एक इनसान मुश्रिक जैसा मर गया तो अल्ला ताला कभी भी उसे माफ नहीं कर सकता क्योंकि मुश्रिक वो शक्से जो शिर्क करता है और यह सबसे बड़ा गुना है क्योंकि हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा इशुर, हमारा खुदा, हमारा भगवान अगर हम उसको गाली देंगे यह सबसे बड़ा गुना है जिसने हमें जिन्दगी दी जिसने यह सारी चीज़े हमें दी दुनिया में अगर हम उसको गाली देंगे उसके इलावा किसी और की अबादत करेंगे यह शिर्क हुआ तो इसी लिए इसलाम में इजाज़त नहीं है कि एक मुस्लिम लड़का ये लड़की कोई मुष्रिक लड़का ये लड़की से शादी करे तो ये इजाज़त नहीं है जहां तक कि सवाले का एक आम मुसल्मान हिंदुगर में नमाz पर सकता है अगर उसके सामने कोई मूर्ती नहीं है तो वह नमास कहां भी पढ़ सकता है अगर जगा साफ है हमारे रसुन-षुम्हिजऑ पसे फर्माते के सारी दुनिया सारी धरती मुमिन के लिए मस्जिज़ है नहीं सारी दुनिया आप कहां भी नमास पढ़ सकते देखना चाहिए के साफ है आप नमास पढ़ सकते हैं तो ये आप जाके अगर हिंदू का घर्म में जाते हैं और वा साफ है कोई मूर्ती आगे नहीं है नमास पढ़ने में कोई हर्द नहीं है जरूरी नहीं है कि आपको शादी करना चाए फिर आप नमास पढ़ सकते हैं शादी करने की जरूरत नहीं है, नमास पढ़ने का है, अगर साफ जगा है तो कोई हर दें, इसलिए शादी के लिए शर्त है, कि दोनों का इमान हो, और अगर आप हिंदू मख़ब पढ़ेंगे, तो हिंदू मख़बी किताब में भी यह लिखा है, जो मैंने पहले पेश किया पहला जो सवाल था, भाई साब का, और मैंने कहा, कि हिंदू मख़ब में भी यह लिखा है, ना तस्पति मास्ती, उस इश्वर, उस भगवान, उस खुदा का कोई अक्स नहीं, कोई मूरती नहीं, कोई फोटरिग्राफ नहीं, कोई पोट्रेट नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं, अगर यह मान ले, कि कमस कम जो यक्सा है, हिंदू और इसलाम के मख़बी किताब में, कमस कम उसके ओपर अमल करें, तो अक्सर हमारे मुश्किला दूरो जाएंगी, जो यक्सा नहीं है, उसको कड़ डिसकस कर सकते हैं, और अगर आप तहकी करते है तहकी करते हिंदू मखब की किताब पढ़ते हैं, और इसलाम मखब किताब पढ़ते हैं, दोनों में लिखा है खुदा के कोई अखस नहीं हैं, दोनों में लिखा है कि खुदा के कोई बुत नहीं हैं, दोनों में लिखा है कि खुदा के इलावा किसी और की अबादत नहीं क इसलाम और हिंदुविजम में एक्सानियत दोनों किताब में आप अगर पढ़ेंगे कुरान मजीद में सुरे माईदा सुरा पांच आयत नमर नबे में लिखा है कि शराब पी नहरा में अम मनुसमिती चैप्टर नमर नाइन कि आप के लिखा है कि आप के लिखा हरा में मरावा गोश खून सुर का गोश और वो खाना जिसके ओपर ल्लाब के इलावा किसी और का नाम लिया गया आप अगर हिंदू मजभी किताब पढ़ेंगे उसमें मी लिखा है का सौर का घोश खाना हराम है अगर आप तैकी करेंगे काफी अक्सानियत है इसलाम मज़भी किताब में लिखा है कुरान में सुरे नूर में सुरा नमबर 24 आहत नमबर 30 और 31 के अंदर हिजाब के बारे में आउरत को अलमदलिल्ला हिजाब में होना चाहिए सर से ढखा होना चाहिए उसका जिसम तिर्फ जो दिख सकता है वो चैरा और हतेली तक के आप अगर हिंदू मजभी किताब पढ़ेंगे रिगवेज रिगवेज बुक नमबर 8 में लिखा है और रिगवेज बुक नमबर 10 में भी लिखा हुआ है कि आउरत को अपने सिर्क के पलों को डालना चाहिए चेहरे पे रिगवेज में भी लिखा है कि जब मर्द को देखे तो नजर नीचे करना चाहिए ये कुरान मजद में लिखा है सुने नूर सुना नमबर 14 आयथ 339 कि जब भी कोई खातून मर्द को देखती है जो उसका शोहर या खरीब दिख्ता नहीं है और जब भी कोई मर्द को आउरत को देखता है और खरीब दिख्ता नहीं है तो उसे झात नीचे करना चाहिए क्यों इसलिए मैं हवाले देता हूँ मैं कोई आलब नहीं हूँ मैं कोई पंडित नहीं हूँ मैं अपने आपको तालिब इल्म कहता हूँ लेकिन मैं हमेशे हवाला देता हूँ तो किसी को भी शक है किसी को भी शुबा है तो घर पे जाके चेक कर सकता है यहां इंटरनेट पे जाएए आप टाइप करो वेज भी इंटरनेट के ओपर है खुरान में इंटरनेट के ओपर है टाइप करो रेफिल टाइप करो आपका हवाला मिल जाएगा तो इसलिए गाड़ी चलने के लिए दोनों का जो रूल्स और डिगूलेशन है वही होना चाहिए इसलिए दोनों लोग मुमिन होना जरूरी है